जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की, जय कार्तिक मास की। आज की इस विशेष वीडियो में हम आपको श्रीमद्भागवत महापुराण के महात्म्य के तीसरे अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। इससे पहले के दो अध्याय की कथा आप सुन चुके हैं, तो तीसरे अध्याय की कथा इस प्रकार है। श्री सनत कुमार जी आज देवऋषि नारद जी से कहने लगे हैं कि हे नारद जी, हरिद्वार में गंगा जी के परम सुंदर तट पर इस श्रीमद् भागवत यज्ञ को करना उचित है। वहां ज्ञान यज्ञ के इच्छुक अनेकों ऋषि मुनि रहते हैं। उस स्थान पर इस ज्ञान यज्ञ को करने से भक्ति का सब दुख दूर हो जाएगा और वहां पर ज्ञान वैराग्य भी जाग उठेंगे। देवऋषि नारद जी कहने लगे हैं कि हे भगवान, आपके बिना वह यज्ञ पूर्ण नहीं हो सकता, अतः मेरी विनय को आप स्वीकार कर वहां पधारने की कृपा कीजिए। तब देवऋषि नारद जी का कहना मानकर चारों भाई उनके साथ हरिद्वार चल दिए हैं और वहां जाकर उन्होंने ऋषि मुनियों से कहा है कि हम लोग यहाँ पर श्रीमद् भागवत रूपी ज्ञान यज्ञ आरंभ करेंगे, अतः इस कथामृत का पान जिनको करना हो वे सब इकट्ठे होकर इसका श्रवण करें। ये समाचार मिलते ही भृगु, वशिष्ठ, च्यवन, मेधातिथि, मार्कंडे, वेदव्यास और पराशर आदि जितने भी ऋषि मुनि थे वे सब वहां आकर उपस्थित हो गए हैं। उनके अतिरिक्त समस्त वेद और गंगा आदि नदियां भी मनुष्य रूप धारण कर वहां पर आई हैं। चौदह भुवनों के गंधर्व, किन्नर, यक्ष, नाग और अन्य प्राणी भी वहां पर आ आकर उस ज्ञान यज्ञ में भाग लेने लगे। उस समय वैष्णवों, विरक्तों और महापुरुषों ने शंख ध्वनि के साथ गंभीर जय ध्वनि की है और उस समय सब देवतागण भी अपने अपने विमानों पर बैठकर श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को सुनने के लिए वहां पर आ गए हैं। हर ओर आनंद ही आनंद छा रहा है। श्रीमद् भागवत की कथा सुनने के लिए सब कोई वहां पर आ पहुंचा है। उस समय श्री सनत कुमार जी ने देवऋषि नारद जी से कहा है कि हे नारद जी, हम तुम्हें अब वही कथा सुनाते हैं जो श्री शुकदेव जी ने राजा परीक्षित को सुनाई थी। वह श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा अठारह हजार श्लोकों में है। उसके पढ़ने और सुनने मात्र से भक्ति और मुक्ति मिल जाती है। अन्य पुराणों के सुनने से तथा हजारों अश्वमेघ और वाजपेय यज्ञ करने से जो फल प्राप्त नहीं हो सकता, वह श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को सुनने मात्र से ही सहज में ही मिल जाता है। काशी, प्रयाग, गया, कुरुक्षेत्र और पुष्कर आदि तीर्थों का स्नान भी इस कथा के श्रवण फल के समान फलदायक नहीं है। जो मनुष्य प्रतिदिन श्रीमद्भागवत महापुराण का एक अथवा आधा श्लोक भी पढ़ता है, वह भी मुक्ति को प्राप्त कर लेता है। कार्तिक मास के पावन समय में जो मनुष्य श्रीमद्भागवत महापुराण की कथा को पढ़ता है या सुनता है, उसके पुण्य की संख्या कोई बता नहीं सकता। अन्य दिनों में जो लोग नित्य प्रति भागवत का पाठ करते तथा सुनते हैं या दूसरों को सुनाते हैं, उनके करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। हे नारद जी, जिसने मनुष्य का शरीर प्राप्त करके भी श्रीमद्भागवत महापुराण की कथा नहीं सुनी, उससे धिक्कार है। कलयुग में मनुष्यों से दान, धर्म, यज्ञ तथा तपस्या नहीं होती, क्योंकि उनका मन विषय भोगों में फंसा रहता है। ऐसे कलयुगी जीवों के उद्धार के हेतु परब्रह्म श्री नारायण भगवान ने स्वयं वेद व्यास जी का अवतार धारण कर इस कथा की रचना की है। जो प्राणी सात दिन तक इस कथा को सच्चे मन से सुनता है, वह यज्ञ, व्रत, दान और सब कर्मों के फल को प्राप्त करके मुक्ति को प्राप्त हो जाता है। इस श्रीमद्भागवत महापुराण के ग्यारहवें स्कंद में कहे हुए ज्ञान को भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी के मुखारविंद से सुनने के पश्चात उद्धव जी ने जब ये जाना कि अब कलयुग आने वाला है, तब उसने भगवान श्री कृष्ण जी से ये प्रार्थना की कि हे देवेश, हे प्रभु, आप तो अपने वैकुंठ धाम को वापस जा रहे हैं, अब आने वाले संसारी जीवों का उद्धार कैसे हो सकेगा, क्योंकि वो तो भोग विलास में फंसे रहेंगे और आने वाले कलयुग में तो विशेष रूप से मनुष्य भोग विलास में अपने मन को लगाकर रखेंगे, उन प्राणियों का उद्धार कैसे होगा। उद्धव जी की इस बात को सुनकर त्रिलोकीनाथ भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे हैं कि हे उद्धव, तुम तो बद्रिकाश्रम में जाकर तप करो, जिससे तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी, और मेरे जाने के पश्चात श्रीमद्भागवत रूपी मेरी प्रतिमा इस जगत में विद्यमान रहेगी। जो प्राणी इस श्रीमद्भागवत महापुराण को मन लगाकर पढ़ेगा या सुनेगा, उसे मेरे दर्शन प्राप्त हो जाएंगे, उसे सभी तरह के सुख, संपत्ति, आनंद प्राप्त हो जाएंगे। केवल वही भवसागर से पार हो सकेगा। इसके अतिरिक्त मनुष्य को भवसागर से पार करने वाला और कोई साधन नहीं है। इस श्रीमद्भागवत महापुराण के सप्ताह परायण कथा को भवसागर के दुखों से छुड़ाने वाली समझना चाहिए। इसके अतिरिक्त और कोई वस्तु मनुष्य को माया रूपी जाल से छुड़ाने में श्रेष्ठ नहीं है। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। इस कथा में स्पष्ट बताया गया है कि श्रीमद्भागवत महापुराण से बढ़कर कोई भी ऐसा साधन नहीं है जो मनुष्य को सभी तरह के सुख, संपत्ति, आनंद दे सके और भवसागर से पार कर सके। तो श्रीमद्भागवत महापुराण की आज की इस कथा को आपने सुना, अगले भाग में आप आगे की कथा सुन पाएंगे। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की जय, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की जय, श्रीमद्भागवत महापुराण की जय, कार्तिक मास की जय। जय श्री राधे।
जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।